नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। आपके साथ मैं पूनम। एमपी विधानसभा चुनाव के परिणाम आने के बाद शिवराज सिंह चौहान मंगलवार को पहली बार दिल्ली पहुंचे। वे भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के बुलावे पर गए हैं। पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की नड्डा के साथ मंत्रिमंडल विस्तार पर भी चर्चा हो सकती है। सीएम डॉक्टर मोहन यादव के शपथ ग्रहण करने के 5 दिन बाद भी मंत्रियों के नाम तय नहीं हो पाए हैं। 2 दिन से दिल्ली में एमपी बीजेपी के नेताओं के साथ केंद्रीय नेतृत्व मंत्रिमंडल के नामों पर विचार मंथन कर रहा है। जेपी नड्डा के साथ होने वाली इस बैठक में शिवराज सिंह चौहान की नई भूमिका पर चर्चा हो सकती है। बीजेपी का केंद्रीय नेतृत्व शिवराज सिंह को केंद्र सरकार या राष्ट्रीय स्तर पर संगठन में जिम्मेदारी दे सकता है। पिछले दिनों नड्डा ने शिवराज की नई भूमिका को लेकर पूछे गए सवाल के जवाब में कहा था, हम इनके कद के अनुसार काम देंगे, इनके अनुभव का अच्छे तरीके से उपयोग करेंगे। शिवराज सिंह चौहान सोमवार शाम दिल्ली जाकर बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात करने वाले थे। उन्होंने सोमवार को विधानसभा में शपथ लेने के बाद मीडिया से बातचीत में कहा था कि वे आज शाम दिल्ली जा रहे हैं। बाद में उनके कार्यालय से दिल्ली जाने के कार्यक्रम में बदलाव की जानकारी दी गई। मध्य प्रदेश में डॉक्टर मोहन यादव कैबिनेट में कौन-कौन से चेहरे होंगे, इस पर अभी तक सहमति नहीं बन पाई है। क्षेत्रीय और जातिगत समीकरण व लोकसभा सीटों के गणित में मामला उलझ गया है। वहीं सीनियर विधायकों को लेकर भी पेंच फंस गया है, इसीलिए मंत्रिमंडल विस्तार फिलहाल टल गया है। मंत्रिमंडल में शामिल होने वाले नामों को लेकर दिल्ली में आज एक बार फिर बैठक होगी। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।